तो जन्य दोस्तों स्फऻागत आप सब्साविए लोगों का रोईत मांत्रा को दीए इस त्यंद आज के इस AD- destop कहली के समाजिक बईज्यान के आपकी HELD Pepperybike यकाल करने वाले हैं कि आपके इस Alois Challenge आध यकोई एक्जाम देने वाले हैं समाजिक बस अतार devices में cao इंपोर्टेंट निए आपके डीसमर्ण के लिए तो चलते हैं हम लोग यहां पर देखेगा जो आपका पहला क्योशन है और यहां भी ध्यान रखेगा जो आपका एकजाम होगा आपके बहुत विकल्पी के बीस देखने को मिलेंगे और इसमें आप बहुत अच्छा नंबर गेन कर सकते हैं यहाँ पर देखी जो आपका पहला क्यूशन है जर्मनी के एकी करण में मुख भूम क्या किसकी थी जूसफे गैरी बल्डी का आटो बन विसमार्ग का निपोलियन का बिलियम प्रथम का तो पताईए इसमें स्ट्राइट एंसर क्या हो जाएगा जर्मनी के एक करण में जर्मनी के एकी करण में मुख भूमिका किसकी थी आटो बन विसमार का किसका था आटो बन विसमार का इंपोर्टन क्यूशन है आपके बोड़ पेपर कई बार पूछा क्यूशन गया है और आपका यह 24 सनी की सात मार्च को आने में 100% आ सकता है इसको भी धियान इंसर क्या हो जाएगा निपोलियन की प्राजे कब हुई थी आप बता देंगे 1815 इसवी में चलिए अगला क्यूशन है आपका यहां पर देखेगा आप लोग तीसरा प्रसन है जलिया बाग जलिया वाला जो बाग हत्या कांड किस वर्स घटित हुआ था वर्स 1918 में वर्स कब हुआ था वर्स 1919 में हुआ था इंपोर्टन क्यूशन है दोस्तों यहां के प्रसंद कई बार आपके वर्ट पेपर में यहां पूछा गया है इसको भी ध्यान रखेगा आप लोग चलिए नेक्ट कोशन है आपका आसायोगन दोलन का नेत्रित किसने किया था तो आप बताएंगे महातमा गाधी मॉति लाल नहरू, जवार लाल नहरू, लोक मान तिलख बताएंगे आप लोग इसका राइट एंसर क्या हो ज़ symbolismी जो आपके गाधी जी ने किया था इसको भी आप लोग तयार कर लेजेगा चलिए अगला किशन है आपका यहाँ पे यहाँ पर देखे पेरियार रामा स्वामी नायकर कौन थे जो आपके पेरियार रामा स्वामी नायकर कौन थे बग्यानिक थे सिच्छा विद्वान थे समाज सुधारक थे हैं कि लेखक थे तो पताईए इसमें स्राइट एंसर क्या हो जाएगा तो आप क्या बाता देंगे जो पेरियर रामा स्वामी थे आपके समाज सुधारक थे चलिए अगला क्यूशन है आपको यहां पर देखेगा आप लोग सोराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है देखिए यह आपका इसे लेकर रहूंगा किसका कथने बहुत इंपोर्टन क्यूशन है जोस्तों आपके बोट पेपर में कई बार पूछा गया क्यूशन है इसको भी नहरू तो बताए इसका राइट एंसर क्या देगा फटा फटा आप लोग इसका एंसर करें डियरिशन बताइए सोराज मेरा जन्म सिद्ध दिकार है इसे मैं लेकर रहूंगा यह किसका कथन है तो आप क्या बता देंगे आप बताएंगे बाल गंगा धर तिलक जी का किसका गाधी लाला लाला लाजपत राय उसके बाद यहां पर जवार लाल नहरू रबिंद्र नाथ टैगोर तो बताएंसर आप लोग फटा फटा करें डियर शुट क्या हो जाएगा आप बताएंगे नाइट हुट की उपादी किसने वापस किया था तो आप बता देंगे रबि सब्सक्राइब तो आप लोग इसको त्यार करके ही जाएगा अगला क्यूशन है यहां पर दीखेगा आप लोग आठावा प्रसन है हिंद सवराज पुस्तक के लेखा कौन है सरदार पटेल हैं बाल गंगधर तिलक हैं महत्मा गाधी है सुभास चंद्र बोस हैं तो बताए यह इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा हिंद सवराज पुस्तक के लेखा कौन है तो आप क्या बता देंगे महत्मा गाधी को बता देंगे यानि कि गापस निजदा राइट हो जाएगा चले नेक्स कोशन है आपका यहां पर दीखेगा बैस्विक किरसी अर्थ बियुस् गृष्ष हो जाएगा तो पिसलिए को बिकास है कब हुआ था तो आप बताढ़ें गे 1820 मिकाल अर्थिक महामंदी का प्राराम कब से हुआ आर्थिक महामंदी का प्राराम कब से हुआ वर्ष 1928 वर्ष 1930 वर्ष 1929 वर्ष 1932 तो पताए इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा डियर इस्टुडेंट आप फटा-फट इसका एंसर करें दसमें का राइट एंसर हो जाएगा वर्ष 1930 में कब हुआ सारे सारे इंपोर्टेंट है और आपके बोर्ट पेपर यानि की साथ मार्च को 100% यहां से क्यूश्टन बनेंगे चलिए अगला किश्टन है बिरिटेन बुर्स समेलन में निम्न में से किस संस्थान के स्थापना हुई अंतर राश्टी सुरच्छा कोस अंतर राश्टी मुद आझना है अजय विए संस्थान पूचन पूछा है चट्ट आने पत्तू पोधे मछलिया तो आप क्या बता दिएंगे चट्ट hopsन प्र salvation है ह Cow में से कौन सा एक संभावी संसान पूचा है गोईला पिट्रोलियम पवणुर्जा बाक्साइड तो क्या बता देंगे आप लोग आप बताएंगे संभावी संसाधान आपका पवणुर्जा है क्या पॉणुर्जा है इंपोर्टन क्युशन दुस्तों इसको भी दियां रखेगा अगला क्युशन है आपका यहाँ पर द तकन के पठार में पाएं पतार में नेश्च कॉशन है आपका बहुत इंपोर्ट दोस्तों या क्योंकि कई बार आपकी word paper पूछा गया और मिट्टी से रिलेटेट आपके word paper ने एक question जरूर बनेगा इसको ध्यान रखेगा तो बताए भारत की इस रोधिक उपजाव मिट्टी कौन सी है तो आप पताएंगे जलोड मिट्टी कौन सी है जलोड मिट्टी हो जाएगा next question आपका देखेगा सुलावा प्रसन है कापास के खेती के लिए कापास के खेती के लिए कौन सी मिट्टी अच्छी होती है काली मिट्टी लाल मिट्टी जलोड मिट्टी लेट राइट मिट्टी तो बताएंगे इसका right answer क्या हो जाएगा कापास के खेती के लिए कौन सी मिट अच्छी होती है तो आप बताएंगे काले मीटी कौन सी काले मीटी नेक्ट कोशन है 17 भारत में पाए जाने वाले बनों के प्रकार कौन से हैं जोवारी प्रवती उसको बार उसरण कटी बंधी यह सभी तो बताएं जो भात्न पाए जाने वाले बनों के कौन से प्रकार हैं त लोग त्यार कर लिजेगा इसको अगला किशन ने देखिए आपके बूर्ट Ou सब्सक्राइब में यह क्षिछन बनेगा बाद से रिलेटर भी खृषिछन बनेगा हीरा कुंड परियोजना है किस नदी पर निर्मित है रिहंदबाद दमोदर महा नदी कृष्णा तो आप क्या बताएंगे जो आपका हिरांकुण पर बनाया गया है भागी रथियों भिलांगना नदी में और बहुत इंपोर्टन क्यूशन है दोस्तों इसको आप त्यार करके जाएगे क्या बहुत इंपोर्टन क्यूशन है चलिए अगला क्यूशन है आपका क्रिसलडा नदी पर है कहां पर है क्रिसलडा नदी पर इस्तीत है इंपोर्टन क्यूशन है पर सारे के सारे कर्ष्ण जरूर्ब तयार कर लेंगा यहां से आपके बट पेपर में 100% प्रसंद देखने को मिलेंगे तो डिया एंगर चैनल नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलता हूं नेस्ट वडियो में तब तक लिए जैहिन बंद्य मात्रम